दब ब्लैक ओल फिम की कहानी चार्ली नाम के एक एसस सक्सी है जो कि एक आफिस वरकर था एक दिन वो अपने आफिस में अकेले नाइट सिफ्ट पर होता है वो हमें अपने हाथों को प्रिंटर के बटन पर जोर जोर से मारते हुए दिखता है उसके इस हाव हाव से हमें पता चलता है कि चार्ली काफी फरस्ट्रेशन में है और सायद अपने इस जौप से खुस नहीं है फिर अपने पैर से वह प्रिंटर पर जोर से मारता है जिससे प्रिंटर काम करना सुरू कर देता है और उसमें से एक पेपर प्रिंट होकर बाहर आता है चार्ली उस प्रिंट आईड़ में रखकर कर प्रिंटिंग मशीन को चैक करता है पर सभी कुछ सही पाकर काफी धहरान होता है कौफी पिकर जब वह कप कर्च पर रखता है तो उसी पीड होता है कि वहाँ कप Quando占 पानी हम न मिहार को कौझ करता है यह देखर उने हाथ कर दोबरान चालता है और पिछली बार की तरह ही उसका पूरा हाथ उस ब्लैक होल के अंदर चला जाता है चार्ली के माइन में एक आइडिया आता है वो सोचता है कि अपने इस इन्वेंशन से वो काफी कुछ कर सकता है इसलिए वो वेंडिंग मशीन के पास आकर उस पेपर को वेंडिंग मशीन के गेट पर रखता है और अपने हाथ को वेंडिंग मशीन के अंदर डाल कर कुछ चोक्रेट बाहर निकाल कर खाने लगता है मतलब कि उस printed paper के उपर जो black part printed था वो एक तरह से hole का काम कर रहा था फिर चार्ली अपने चार ओर देखने लगता है कि अब वो अपने invention से क्या क्या कर सकता है तब ही उसकी नजर locker room के उपर जाता है उस black hole की help से वो locker room का gate खुलकर अंदर पर तीजोरी के पास जाता है और तीजोरी के gate पर उस printed paper को चिपका देता है फिर उसके अंदर अपना हाठ डाल कर तीजोरी में रखे पैसे को निकालना सुरू कर देता है बहुत सारा पैसा निकालने के बाद उसका हाथ ती जोरी में पूरी तरह से पहुंशनी पाता है इसलोब बिना कुछ सोचे समझे बज़ हुए पैसे निकालने के लिए खुद ती जोरी के अंदर घुश जाता है और उसके अंदर घुशते हैं वो पेपर ती जोरी से अलग होकर नीचे गिर जाता है झालने के अंदर जाता है